Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाले chemistry honours paper four यानी कि पार्ट टू का। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको एग्जाम पैटर्न सभी को पता होगा। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी होता है और पूरा नौ क्वेश्चन में से आपको फाइव क्वेश्चन का आंसर देना होता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं, आपको ए से लेके ई पार्ट में कोई भी थ्री का आंसर देना होता है। उसके बाद यहाँ से ग्रुप ए स्टार्ट हो जाता है जिसमें आपको कोई भी दो या तीन का आंसर आप दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ग्रुप बी स्टार्ट हो जाता है, name any three active methylene compounds. तो ये सब पार्ट दे रखा है क्वेश्चन नंबर फाइव का। उसके बाद सिक्स नंबर में establish the constitution of fructose. तो आप ये सब क्वेश्चन रीड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव है, फिर सिक्स है, फिर सेवन, फिर एट, फिर यहाँ पे लास्ट में क्वेश्चन नंबर नाइन, फिर यहाँ पे टेन। तो टोटल क्वेश्चन टेन पूछा जाता है जिसमें फर्स्ट कंपलसरी होता है और बाकी आपको कोई भी चार का आंसर देना होता है। तो उम्मीद करता हूँ सभी को सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना for more update. Thanks for watching this video.